आप लोगों का ध्यान इस चुनाओं में अपनी पार्टी वे सप्पा के भी उमीद्वारों को काम्याब बनाने के लिए कुछ जरूरी बातों की तरफ दिलाना चाहती हूँ और इस समझ में मैं आप लोगों को ये कहना चाहूंगी कि आजादी के बाद काफी लंबे समय तक खेंद्र में वे देश के अधिकांस राज्यों में भी जादा तर यहां कांग्रेस पार्टी का वे बाद में बीजेपी वे कुछ समय के लिए अन्य और पार्टियों का भी रा केंद्र में वे अधिकतर राज्यों में भी लंबे अर्से तक रहे शाशनकाल में इनकी अधिकांस रही गलत नितियों वे गलत कारें परमाली की वज़े से ही फिर इस पार्टी को यानि कि कांग्रेस पार्टी को केंद्र वे देश के काफी राज्यों में भी सक्ता से बाहर जाना पड़ा है सत्ता से अलग होना पड़ा है और अब बर्तमान में देश में लोग सबाट के लिए होरे आंचनाओं में बीजे पीबी केंडर में अपने सरकार की अभी तकरई खास कर आरेसस वादी, पूझी वादी, संकिर्ण, संप्रदाइक, दुएस पून वे जाती वादी गलत नितियों वे गलत कारे परमाली की वज़े से इस बार सत्ता से जरूर भार चली जाए इस बार बीजे पी सत्ता में किसी भी कीमत पर वापिस आने वाली हो और इस बार चुनाओ में इस बार चुनाओ में इनकी कोई भी नातक बाजी वे जुम्राबाजी काम में आने वाले गए और खासकर अब इनकी चौकीदारी के ये नहीं नातक बाजी बी इनको नहीं बचा पाएगी, जिस से अब ये चुनाओ में जवरबस्ती देश वर जन हिस से जोड कर इसको राजनितिक लाब के लिए भुनाने में लगे हैं, जिसमें भी इनको इस बार किसी भी कीमत पर काम्याबी मिलने वाली नहीं है, चाहे इस तुनाव में इनके सभी छोटे बड़े चोकेदार भी मिलकर अपनी कितनी भी ताकत क्यों न लगा लिए, और इसकी मुख्य वज़े यह है कि बर्तमान में परधान मंत्री सिरी नरेंडर मोदी ने यहां पिछले लोगसभा के हुए आम चुनाओं में देश में खास कर गरीबों, मजदूरों, बेरोगारों, करमचारियों, युवाओं, महलाओं, किसानों, बरपारियों वे अन्य महनत कस लोगों के साथ साथ दलितों, आदिवासियों, पिछड़े वर्गों, मूसलिम वे अन्य धार्मिक अल्प संकत समाज के लोगों को भी जो इन्हें अच्छे दिन दिखाने के असंखे परलोगन भरे चुनाबी वाइदे किये थे तो उनका अभी तक भी इनों ने जमीनी हकिकत में लगबग एक चोथाई हिस्सा भी कारिये फूरा नहीं किया है और अब अपनी इन कमियों वे विफलताओं पर से इनका ध्यान बातने के लिए खुद परधान मंत्री सिरी नरेंद्र मोदी ने इन चुनाबों के घोसित होने के कुछ दिन पहले से ही देश में पिछले हुए लोग सबान चुनाब की तरह ही फिर से या किसं किसं के इस्तिमाल करके जनता को गुम्रा करने का भी पूरा-पूरा प्रयास्थिया है जिसके तहती ये पूरे देश में ये चिनाब घोसित होने वाले दिन तक भी अपने सरकार के जबर्दस्ती की असंखे हवा हवाई घोसनाय वे खोकले सिलानास अबम अब कच्चे कारियों का यूद घाटन आधी करने में ज्यादा तर लगे रही और ये कारिये इनोंने पुल्वामा में हुए आतन की हमले वाले दिन तक भी ब्राबर जारी रखा है जिससे इनके राष्ट भक्त वे देश भक्त होने का भी काफी कुछ परदा फास हुआ है और इतना ही नहीं बलकि इनके जबरदस्ति के किये गए इन कारियों के परचार परसार वे आयोजन पर भी इनोंने देश की जंता के कई हजार करोड पे भी सरकारी खजाने के खर्च कर दिये हैं जबकि इस आपार धन तो यहां देश के अती गरीव वे अती बेशारा लोगों के हितों में भी लगा जा सकता था किन्तो ऐसा इनोंने नहीं किया इसके साथ ही परधान मंत्री सिरे नगेंदर मोदी की सरकार ने यह चुनाब घोसित होने से तहले देश की जंता को वे बिबिन छेत्रों में लगे लोगों को भी लुभाने के लिए अपने सरकार के आखरी वे अंतरिम बजट मे जो भी इने सोगाते दी हैं तो यह जादा पर इनके इनकी अपने राजनितिक लाग के लिए दी गई किवन मात्र हवा हवाई वे खोकली किनाबी सोगाते हैं इसके सिवाए कुछ भी नहीं है जबकि यहां विशेश कर देश के किसान सोई सरकार में सुरू से ही अपनी विभी समस्याओं को लेकर काफी ज़्यादा दुखी रहे हैं और अभी दू है और आपके महराष्टी स्टेट में जो विधर्व का एरिया है जहां तो किसानों के इस्तिती बहुत ज़्यादा खर जबकि इस समय केंदर में भी वीजे पी के सरकार हैं और आपके महराष्ट ने वी दोनों जगह सरकार होते हुए civvy किसानों की आवलत 19 दुर काफी बद्दाल अभी वी किसानों ने अपना आज महत्ता करने का यहां सिलसला अभी भी बंद नहीं हुआ है तो किसान यहां पर भी किसान लोग अपने बिभिर समस्याओं को लेकर काफी ज़्यादा दुखी है इसी परकार केंडर की वर्तमान भाज़ापर सरकार में वे पूर्व की कांग्रेसित सरकार की तरह ही देश के खास कर यहां गलितों, आधिवासियों, पिछड़े वर्गों, मुस्लिम वे अन्य भार्मिक अल्पसंक्त समाथ के लोगों का भी कोई खास भला आधि होने वाला नहीं जब तक यहां इनकी वे अन्य विरोदी पार्टियों की भी यानि की बीजेपी वे अन्य वरोदी पार्टियों की भी इन वर्गों के प्रति अभी भी चलिया रही । इनकी जातिवादी, हीन, संकिरh वे सम्प्रदाइब सोच पूरे طور से बदल नहीं जाती है यही मुख़्े वज़े हैं कि इन्हें बावर साथ डॉक्टर भीमराबंबेद करके अठक पर्यासों से पूरे देश में खास कर सरकारी नोकरियों में जो भी आरक्षन की सुविधाई मिली हैं तो उसे इन वर्गों के प्रती अभी भी ही जातिवादी मांसिक्ता रखने वाल से धीरे धीरे खतम करने की लिए पूरी पूरी कोशित में लगे हुई हैं जिसके कारण ही देश में केंद्र व्यादिकांस राज्यों में भी लंबे अर्से तक राज करने वाली खासकर कांग्रेस पार्टी ने और अब बर्तमान में बीजेपी की केंद्र ग्रैंट की आपके महरास्टी स्टेट में भी देखने के लिए मिल गई है इसके साथ ही पिछले कुछ वर्सों से यहां खासकर कांग्रेस वे बीजेपी की अंद्रूनी मिली भगत से ही अब पूरे देश में दलितों वे आधिवासियों के पदोंती में आरक्षन को भी अधिकांस प्र भावी बनाने के लिए फिर हमारी पार्टी को संसत के अंदर वे बाहर भी काफी कड़ा संगर्स करना पड़ा है इतना ही नहीं बलकि अब तो इन गर्गों के लोगों को प्राइवेट सेक्टर में आरक्षन दिये जाने की विवस्ता किये बिना ही केंडल वे राजे सरकारो के भी जादा तरकारिये यहां प्राइवेट सेक्टर के जरिये ही देश के बड़े-बड़े पूझी पतियों गधना सेतों को ही दिये जा रहे हैं जिसके कारण ही अब पूरे देश में इन वर्गों के लोगों को यहां आरक्षन का बहुत कम लाग मिन पारा है और इससे अ यहां दलितों वे आदिवासियों के साथ साथ अन्य पिछड़े वर्गों के लोग भी काफी बुरी तरह से प्रभावित हो रहे हैं और वैसे भी यहां अन्य पिछड़े वर्गों के लोगों को यह मालूम हना चाहिए कि इन्हें भारते सविधान के तहत आरक्षन दिये ज करकार में ही मंदल कमिशन की रिपोर्ट आ गई थी जिसे इनों ने अपनी जातिवादी मानसिक्ता की वज़े से लागू नहीं किया था अर्थात इसे छंदे बस्ते में डाल दिया गया था इसके बाद फिर हमारी पार्टी को इसे लागू करवाने के लिए पूरे देश भर म कि देश में मंदल कमिशन की रिपोर्ट लागू हो और यहां पिछडे वर्गों को भी आरक्षन की सुवीधा में ले और इस समंद में वैसे आप लोगों को ये मालूम है कि जब बीस्टी के अठक परियासों से केंडर में सिरिफ बीपी सिंग की रही सरकार ने इन वर्गो की मंदल कमिशन की रिपोर्ट को लागू किया और साथ ही इन वर्गों के मसिया परन उज्जे बाबा साथ डॉक्टर भीमराब अंबेडगर को भी भारत रतन की उपाटी से समानिक किया तो तब इससे दुखी होकर उस समय इनको भाट से समर्चन दे रही खासका बीजे पी इनकी सरकार को जादा जादा दिल तक नहीं चलने दिया था और फिर इनों ने इसके विरोध में पूरे देश भर में धरना प्रद्रशन नादी भी खुब किया था इतना ही नहीं बलकि इन वर्गों के उपर अभी भी हरस्तर पर आई दिन हो रही जुर्म जाती भी किसी से चिती ही नहीं है इन वर्गों के साथ साथ पूरे देश में मुस्लिम वे अन्य धार्मिक अल्प संक्र समात के लोगों की भी हालत हमें अभी भी कोई खास अच्छी नगर नहीं आती है जिसका काफी कुछ खुलासा केंदर सरकार की सचर कमैठी की रिपोर्ट में भी किया ग करके चलते हुए अब इनका विकास वर उत्थान होना भी लगभग बंद साही हो गया है और अब इन पर आई दिन हो रही जुर्म जाती भी यहां काफी ज़्यादा चरम सीमा पर पहुंच चुकी है इसके इलावा अभी हाली में केंदर सरकार द्वारा देश में अपरकास् को दस परतिशत आरक्षन दिये जाने से भी इनकी स्तिती में पूल रूप से सुधार होने वाला नहीं है बलकि इसके लिए इनको अन्य और छेत्रों में भी जरूरी ठोस कदम उठाने होंगे इसके साथ साथ आपके परदेश से ही पूरे देश में सर्व समागने से कर यह गरीब, मजदूर, किसान, करमचारी, वहतारी, अब हम अन्य महनत का स्लोग भी अपनी बिदिन समस्याओं को लेकर अभी भी हमें काफी ज़्यादा दुखी वह परेशान ही निजर आते हैं इसके साथ ही पिछले कुछ वर्सों से केंडर सरकार की लगातार चली आ रही गलत आर्थिक नितियों के कारण अभी यह पूरे देश में गरीबी, बेरोजगारी वे महगाई आदी भी काफी ज़्यादा बड़ी है जिससे अभी हाँ सर्व समाज में से सबसे ज़्यादा गरीब, महनत कस अभी मध्यंबर्गी लोगी काफी बुरी तरह से परभावित हो रहे हैं इतना ही नहीं बलकि केंदर की बर्तमान भाज़प्रा सरकार में इनकी बिना पूरी त्यारी के ही खासकर नोट बंदी वे जीएश्टी को लाजू करने के इनके लिए गए इस फ्रेशले से तो अभी भी यहां देश में गरीब वे आम जनता तसम मध्यंबर्गी कारोबारी लोग बहुत ज़्यादा दुखी हैं और इससे अब देश के अर्थ ववस्ता पर भी काफी बुरा परभाब परड़ा है जिससे अब यहां गरीबी बेरोजगारी महंगाई वे अनेक और गंबीर समस्याएं भी काफी ज़्यादा उत्पल हो गई हैं इसके इलावा पिछले कुछ वर्सों से अपने देश में हर सर पर यहां भरस्ता चार भी काफी ज़्यादा बड़ा है और इतना ही नहीं बलकि इससे अब यहां रक्षा सोदे तक भी अच्छूते नहीं रहे हैं और इसको लेकर कांग्रेशिस सरकार में बोफोर्स का मामला और अब बीजेपी के सरकार में राफेल का मामला भी इस बात का खास सबूत है इसके इलावा केंद्र की वर्तमाल सरकार में भी अपने देश की सीमाएं अभी भी पूरे तोर से सुरक्षित रहे हैं जिसकी वज़े से अभी तक या आतंकी हमलों में काफी जादा जानी माली नुकसान भी हो चुका है इस परकार से अपने ऐसी खराब इस्तिती को देखते हुए पूर्ग की कांग्रेसिंग सरकार की तरह ही बीजेपी की भी बर्तमाल केंद्र की सरकार में फिर सडियंत्र के थैट अपने इस सब कम्यों पर अपने खास बितक्स का मूँ बंद रखने के लिए यहां पिछले में से उनके पर्मुख वे प्रभाब साली लोगों को तथा उनके नजदी की रिस्ते ना तो आदी को भी जवरन फर्जी जूटे मामलों में फसा के उनका काफी ज्यादा शोशन वे उत्पीडल आदी दिखिया है जो अभी भी लगातार जारी है और इसके लिए इनोंने व मुखे कारण हमारी पार्टी आजादी के बाद से लेकर अब तक केंदरवे देश के अधिकांस राज्यों में भी जादा तर सकता यहां कांग्रेस बीजेपी वे अन्य गलत पार्टीों के हातों में ही आने को मान कर चलती हैं और यह इसलिए मान कर चलती हैं क्योंकि तर यहां बड़े-बड़े पूंजी पतियों वे धन्ना सेतों की ही आर्थिक मदद से सता में आती रही हैं और सता में आ जाने के बाद फिर यह पाटियां अधिकतर मामलों में अपनी आर्थिक वे अन्य सभी नितियां यहां गरीब वे आम जन्ता की समस्याओं को दूर कर करने के साथ से त्यार नहीं करती हैं बलकि देश के उन बड़े-बड़े पूंजी पतियों वे धन्ना सेतों को ही फाइदा पहुचाने के साथ से ही अपनी अधिकांश्रितियां त्यार करती हैं जिनके धन वे बल से चुनाब लगकर जादा तर यह पाठियां केंदर वे र आपके खुद के अपने परवेश में भी अभी भी हमें यहां सर्व समाथ के लोग अधिकांस मामलों में अपने विविन समस्याओं को लेकर काफी जादा दुखी वे परिशानी नजर आते हैं जबकि पूरे देश में बहुचल समाथ पार्टी ही अकेली एक ऐसी पार्टी है जो विरोधी पार्टियों की तरह देश के बड़े बड़े पूंजी पतियों वे धन्ना सेकों की आर्थिक मदद से नहीं बलकि अपनी पार्टी के ही आम कारे करतां की आर्थिक मदद से चुनाव लड़कर या केंद्र गयराज्यों की सता में आना चाहती हैं ताकि हमार पार्टी सकता में आने के बाद फिर बिना किसी दवाब के वे आजाद होकर यह सर्व समात के लोगों की सबी समस्याओं का समाधान करके उन्हें हर मामने में वे हर स्थर पर खुशाल बना सके और इसी अधार पर चलकर आबादी के इसाब से देश के सबसे बड़े परदेश अठात उत्तर परदेश में चार बार हमारी पार्टी ने अपने लितित में वह सरकार बनाई है और हमने अपनी सबी चारों रही सरकारों में अपनी पार्टी की विचार धारा अब हम सिद्धानतों के तह चलकर वैसे तो वहां सर्व समाज के हिंतों का पूरा-पूरा ध्य लेकिन सबी मामलों में प्रात्विक्ता पहले हमने वहां सर्व समाज में से विसेश कर उन शोशित पीडित वे उपेक्षित समाज के लोगों को ही दिया है जिनकी हर मामले में वे हर स्थर पर वहां सबी विरोधी पार्टियों की रही सरकारों में उनकी जातिवादी संकेन व प्रदेश में वहां गरीब अवंग बेरोजगार लोगों को बेरोजगारी भक्ताना देकर उन्हें बड़ी तदाद में सरकारी एवन गैर सरकारी छेत्रों में इसता ही रोजगार ही उपलक्ज कराए है इसके साथ हमारी रही सरकार ने वहां सरसमार के लोगों के उपर किसी भी प्रकारकी कोई जुर्म जाती आपी भी नहीं होने दिया है और इस मामले में हमने वहां जुरुम जाती करने वाले लोगों को बिना कोई देरी किये हुए उन्हें तुरंप ही जेल की सलाखों के अंदर भेजा है जहां मेरी सरकार में उनकी सईव असली जगा होती है इसके लावा हमारी रई सब्कार ने वहां देश में दली तैवं अंदे पिछड़े वर्गों में समय समय पर जन्में अपने महां संतों गुरुओं वे महापुर्सों में भी खास कर मात्मा जोती राफूलें शिरी शत्रपती शाहुजी माराद, शिरी नारायना गुरू, बाबा साथ डॉक्टर भीमराव अमेजगर, एवा मानिवर, शिरी कांशी रामजी आदी को भी बिभीन गुपों में पहली बार वहां पूरा-पूरा आदब संबान दिया है जिने अभी तक भी वहां बिरोधी पार्टियों के लोग असानी से पचा नहीं पा रहे हैं इस प्रकार से उत्तर परदेश में हमारी पार्टी ने अपने चारोले साशनकाल के दुरान अपनी पार्टी की सर्वजन हिताय वे सर्वजन सुखाय की नितियों के अधार पर चल करें वहां हर मामले में वहर इसतर पर सर्व समाज के लोगों को काफी भैतरी सरकार दी है और ज़िए आप लोग भी अपने परदेश के साफ साथ पूरे देश में भी ऐसे ही कारे करना चाहते हैं अर्ठात ऐसा ही वाता वरन पैदा करना चाहते हैं तो फिर आपको भी इस समय देश में लोगसभा के लिए खोरे आम चुनाओं में यहां अपने परदेश से भी अपनी पार्टी का जरूर अच्छा रिजल्ट दिखाना होगा ताकि फिर हम लोग एक मजबूत ताकत बनकर अर्ठात बैलेंस और पावर बनकर केंदर की सक्ता तक पहुंच सके और जब केंदर में भी हमारी पार्टी की सक्तार बन जाती है तो तब फिर हम लोग उत्य परदेश की तरह ही यहां पूरे देश में भी हर मामले में वे हर सरतर सर्जन हिताय वे सर्जन सुकाय की नितियों पर अधारिती अपनी सर्कार चलाएं इसके साथ ही पूरे देश में अभी भी धर्ण वे वर्ण के अधारत वर व्याप्त उचनीच बेदभाज वे धर्णी को नमाज आधी को भी जड़ से खतम करके फिर यहां संता मुलक समाल व्यवस्ता आपसी भाई चारा वे सोहार्द आधी का वाता वर्ण भी पैदा करने का पूरा पूरा प्रयास किया जाएगा और इससे पीडित खास कर देश के दलितों आधी वासियों पिछड़े वर्णों मुस्लिम वे अन्य धार्मिक अल्पसिंटे समाज के लोगों का हर इस्तर पर विसेश ध्यान रखा जाएगा और देश में अभी भी हर इस्तर पर खैले भरिस्टाचार को भी हमारी सरकार जरूर खतम करेगी इसके साथ आपके परदेश की केंडर से जुड़ी जो भी यहां स्तानिय समस्या होंगी तो फिर उने भी दूर करने का हर संभव पूरा पूरा प्रयास किया जाएगा इसके इलावा हर मामले में राष्टे वे अंतर राष्टे सर पर आर्थिक वे अन्यस सभी नितियां भी यहां अपने देश वे सर्व समाज के हीतों को ही दिहान में रखकर बनाई जाएगी अपने देश की सीमाओं को भी सुरक्षित रखने के साथ अपने पड़ोशी के लिए पूरी सक्ति से कदम उठाए जाएंगे किन्तु इन सभी कारियों को करने के लिए अब आप लोगों को अपनी पार्टी वे अपनी सहोगी पार्टी समाजवादी पार्टी को भी को भी मिलकर इन दोनों पार्टियों को यहां आपको महरास्ति स्टेक में मिलकर तो यहां से अच्छा रिजल दिखाना है और अन्य राजों में भी जब हमारे लोग अच्छा रिजल दिखाएंगे और उत्तर प्रदेश में तो पूरी संभावना है कि वहां पर समाजबादी पार्टी भाउजल समाज पार्टी और आरंडी का गटबंदन हुआ है और इस जो बांकी सीथे हैं उत्तर प्रदेश में जब रिजल ताएंगा चोकाने वाला रिजल ताएगा और देश का जो करढ़ कर्दंमां क्रिया म। ज्यादा कर उत्तर प्रदेश की एहम भूनिका होती है उसको बनाने में और जब देश का परधान मंत्री बनाने के बात आएगी तो उस समय उत्तर प्रदेश का जो हमारा अलाइंस हुआ जो रिजल्ट आएगा ये रिजल्ट के पर बहुत कुछ निर्भर करेगा और उसमें मैं ये चाहूंगे कि जो अन्य राज्य हैं उनकी भी एहन भूनिका होनी चाहिए आपका महराश्ट परदेश भी इस कारिये में पीछे नहीं रहना चाहिए आप लोगों को भी यहां से अच्छा रिजल्ट इसमार दिखाना होगा और तबी फिर आप लोग और जब आप लोग केंदर में आप लोग सकता में आप लोगों को जब तो आप लोग चाहते हैं कि हमारी सबी समस्याओं का समादान हो हमारा देश खुशाल हो हर परकार की समस्याओं का निदान हो तो इसके लिए अब आप लोगों को अपने महराष्ट स्टेक में भी अच्छा रिजल्द लाकर अन्य राद्यू को भी अच्छा रिजल्द लाना होगा उत्र पर देश तो लाएगा ही तो आप लोगों को ये अच्छा रिजल्द लाकर केंदर में आप लोगों को पावर में और इसके लिए अब आप लोगों को बोग पढ़ने वाले दिन तक भी या सभी विरोधी पार्टियों के साम दाम दंड भेड आधिहत कंडों से भी जरूर साथ धन देना हैं और इस संदर्ण में वैसे आप लोगों को ये भी मालूम है कि चुनाव के दुरान अधिकांस यहा विरोधी पार्टियां अपने अपने पक्ष में हवा बनाने के लिए खासकर मीडिया विया ओपीनियन पोल एवन सर्वेयादी का जो बड़े पहमाने पर इस्तेमाल करती हैं तो उनसे आप लोगों को कतई भी घुम्रा नहीं होना है इसके साथ आप लोगों को पूर्व की तरह इस चुनाव में भी जिलोधी पार्टियों के जारी किये गए उनके हवा हवाई वे परलोगन भरे चुनावी घुशना पक्त्रों के भैकावे में भी बिलकुल नहीं आना है जिने ये पार्टिया चुनाव खत्म होने के बाद जादतर दर किनारे कर देती हैं और अब जिन पर से देश की जनता का दिकांस विश्वास ही उड़ता जा रहा है जिसकी खास वजे से ही हमारी पार्टी दूसरी पार्टियों की तरह या किसी भी चुनाव में अपना कोई भी चुनावी खोसना पत्र आधी जारे नहीं करती है और वैसे भी हमारी पार्टी कहने में बहुत कम और कारी करके दिखाने में ही ज़्यादा विश्वास रकती है और इस संदर में मैं खास कर बीजेपी यग कांग्रिस पार्टी के बारे में यानी कि चुनाभी घोस्ना evidence पत्र जब यह लोग जारी करते हैं खासकर बीजेपी और कांग्रेस पार्टी तो बड़ी बड़ी बाते ये लोग करते हैं कि हम लोग पावर में आगे हम ये ये करेंगे और परलोभन भरे वाइदे अपने चुनावी घोष्टना पत्र में ये लोग करते हैं तो इस संदर्भ में में मखाश कर तो बीजेपी बे कांग्रेस पार्टी के बारे में ये कहना चाहूंगे कि बीजेपी ने देश में इसले लोग सबाके हुए आगे आगे राम चुनाव में अपने जारी कीएगे चुनावी घोष्टना पत्र में यहाँ केंदर में अपने सरकार बनने पर देश की जंता को जो अच्छे दिन दिखाने के असंखे परलोबन भरे चुनाबी वाइदे किये थे तो उनके अब यह चुनाबी वाइदे जो किछले लोग सबाम चुनाओं में BJTN कंपनी के लोगों ने जो बढ़िया बढ़िया परलोबन भरे जो उन्होंने चुनाबी वाइदे किये थे तो इनके अब यह चुनाबी वाइदे केंडर में पूर्व की रही कांग्रेसिस सब्कार की तरही अधिकांस यहां हवा हवाई व्यखोक नहीं साबित हुए और इनका विशेव कर देश के हर गरीब व्यक्ति को 15-20 लाक रुपे के साथ से देने का यह वाइदा भी अब यहां पूरी तरह से गरीबों के लिए एक मजाक्सा ही बनके रह गया है इसके साथ ही इस पार्टी का सब का साथ व्यक्ता विकास की भी कही गई यह बाद भी केवल यहां एक जुम्लेवाजी ही बनकर रह गया है और इतना ही नहीं बलकि अब इस चुनाम में इसी प्रकार के परलोवन भरे व्याहवा हवाई चुनामी बादे कांगेस पार्टी भ पूरे देश की जंता काफी से बर्सों तक अजमा चुकी है। जिसकी खास वजे से ही अब यह कांग्रेस पार्टी के इंदर के साथ साथ काफी राज्यों की भी सकता से बाहर हो चुकी है। और फिर से इस चुनाव में इन्हों ने खास कर जैने कि कांग्रेस पार्टी ने इस चुनाव में खास कर गरीबों के बोटों को नुभाने के लिए अपनी पार्टी के खोसित नियूंतम आई योजना के जरिये देश के लगभग 20 परतिशक अथी गरीब परिवारों को हर मही इन्होंने 6,000 परिपे के साथ से हर साल 32,000 पर देने की जो बात कई है तो इससे इनको यानि की गरीबों को यह कोई स्थाई मदद मिलने वाली नहीं है यह कोई जो इन्होंने ऐलान किया है तो इससे यहां गरीबों को यहां कोई साई मदद मिलने वाली नहीं है क्योंकि केंडर राज्यों में वैसे भी हर पांच वर्स में यहां अधिकांस सक्ता परिवर्तन ही होते रहते हैं जिसे खास ध्यान में रखकर ही हमारा इस मामले में यह कहना है कि यदि केंडर में हमें सरकार बनाने का मौका मिलता है तो फिर हमारी सरकार यहां देश में अती गरीब परिवारों को हर महीने 6000 पर देने की बजाए उन्हें सरकारी वे गैर सरकारी छेत्रों में इस साई रोजगार देने की ही निवस्ता करें और वैसे भी BSP की सोथ वे निती के मुताविक ये जटिल समस्या यानि कि गरीबे को दूर करने की समस्या यहां हर हाथ को काम देने से ही दूर हो सकती है इसलिए बीजेपी की तरह इनके भी इस हवा हवाई वाइदे के भैकावे में यहां गरीब लोगों को कतई भी नहीं आना है इनी जरूरी बातों के साथ ही अब मेरा यही कहना है कि आप लोगों को अपने खुद के वे अपने परदेश के यानि कि अपने महरास्ट स्टेट के तथा पूरे देश के भी हित में अपने बोटों को इन सभी दिरोधी पार्टियों को ना देकर के वल यहां अपनी एक मात्र हितेशी बहुजन समाज पार्टी वे अपनी गड़बंदन की यहां समाजवादी पार्टी को ही देना है जो यह केंडर यहां आपके परदेश में भी अपनी सरकार बनने पर फिर यहां आपके परदेश सही पूरे देश में अपनी यहां सब्सक्राइक पर आधारिती सरकार चलाएगी और तभी कि जहां हमारे महां संतों घुरुओं वे महां पुर्सों आधी का भी अधूरा रह सकना जरूर सा कार हो सकता है और आप लोगों को ये मालूम है कि बाबा साथ डॉक्टर अंबेगर की आज ये जो महारास की स्टेट है ये करम भूमी रही है कि और ऑबा साथ डॉक्टर अंबेगर के देहन के बाद ये इच्तिफाधी है कि मालनेवशरी कांषी राम जी की लिए यही अधिकांश करम भूमी रही है तो बाबा साथ डॉक्टर अंबेगर ने तो भारतय सविधान में आप लोगों को जिन् Great एक ह और जो धार्मिक अल्प संके समाज के लोग हैं मुस्लिम अन्य अकले समाज के जो लोग हैं तो इन लोगों का जान माल वे मजब सुरक्षित रहे तो इसके लिए जो धर्म निर्पिक्स्ता के अधार पर उन्होंने जो देश का सविधान बनाया आहिंतियार किया मैं समझती तो यह आज जो अपने देश में जो थोड़े घने थोड़े बहुत जो मुस्लिम या अन्य धार्मिक अल्प संके समाज के लोग सुरक्षित हैं तो यह परम पुझे बावास साथ डॉक्टर अमीदगर के ही दिन हैं वरना जहां पर वर्तमान में जो बीजयती पावर में है और जो इनका जो में संटना आरेसस जो इनकी नितित यार करता है और नाधपुर तो आरेसस का हैड ओफिस है यहां से पुरा कंट्रोल यह लोग करते हैं और यह लोग नहीं चाहते हैं कि भारते सविधान के तहर्त तो आप लोगों को जिंदगी के हर पहले में आगे और ये लोग फिर से पुराने वरन वगस्ता को काइम करके आप लोगों को अपना गुलाब और लाचार बना कर रखना चाहते हैं इसलिए मैं चुनाफ के मोके पर आप लोगों को ये कहना चाहती हूं कि बाबा साथ डॉक्टर अंबेद्गर के संघर्ष को याद करो उन्हों ने क्या क्या आप लोगो को सरा दी भारते सविधान में उन्होंने को री सलाही में दी संघर्षी नहीं किया बलकि उन्होंने भारते सविधान में जिन्दकी के हर पहलो में आगे बढ़ने के लिए कानूनी अधिकार दे दिये और इतना ही नहीं कानूनी अधिकार देने के साथ साथ आपको भोट का अधिकार दिया और आपको ये भी इनुने कहा कि आप लोगों को मैंने कानूनी अधिकार तो दे दिये हैं यदि आप लोग सही माइने में इसका पुरा फाइदा उठाना चाहते हैं तो आप लोगों को क बहाई चारा पहदा कर ले और आप लोग संक्तित हो जाएं, तो आप लोग अपने आप में बहुत बड़ी टाकत हैं। दलित हैं, आदिवासी हैं, पिछड़े वर्ख के लोग हैं, मुस्लिम हैं, अकलियत समाज के लोग हैं, अपरकास समाज में से गरीब लोग हैं, किसान हैं, मजदूर हैं, छोटे व्रपारिंग हैं, बेरोजगार लोग हैं, ये सब दुखी और पीडित लोग हैं। यदि आप लोग आपस में आप लोग भाई कारे के अधार पर संकीत हो जाते हैं तो मैं समझती हूँ कि आजादी के बाद से लेकर अब तक यहां पर वर्सों बीत चुके हैं, केंदर और राजियों में बिजिन पार्टियों की सरकारे रहे हैं, लेकिन आप लोगों की स्थित तो ऐसी स्टिपी में मेरा आप लोगों से यही कहना है जो फारमजीं को बहुदू स्माथ पार्टि प्र हारम दिया है इसके ज़रीए अब आप लोगों को अपने आपको त्यार करके और चुनाव एक मौका होता है चुनाव में जिदि आप लोग अच्छा रिजल दिखा दे तो आप लोग अपने संतों गुर्वों और महापुर्सों का जो धूरा राज सपना है उसको आप लोग जरूर पूरा कर सकते हैं तो मैं समझती हूं लेकिन यस के लिए आप लोगों को इस चुनाव में चुनाव में एक मौका मिलता हाथ लोगों को तो इस चुनाव में आप लोगों को अपने अपने इस कड़ंडन को बहुजर समाजवादी पार्टी को आप लोगों को कामयाब बनाना बहुत ज़रूरी है कि सुम्मीद के साथ ही अब मैं आप लोगों से यह नुरूत करती हूं इस चुलाम में यहाँ के महरास्ट्री स्टेक में जिन लोगों को भी हमारी पार्टी ने यह समाजवादी पार्टी ने तो उन्हें आप लोगों को रात दिन महनत करके आप लोगों दरूर काल्याब बनाना हैं और इसके लिए अब आप लोगों को भूत करने वाले दिम तो बीआश्टी के बीस के और समाधवादी पार्टी के सभी आप कारे करताओं को अकेले उनकों ही नहीं, अपने छेतर के लोगों को भी साथ में लेकर आपका कोई बोट रहना जाए, सबको साथ में लेकर तो आप लोगों को अपने अपने पोलिं बूतों पर अपना बोट डालने के लिए जरूर जाना है और हम मैं आप लोगों से यही अपील करती हूँ कि बहुदेव समाज़ पार्टी के जो उमीदवार हमने आपके महारास्ट स्टेट में जिन स्टीटों पर भी खड़े किये हैं तो मेरी BSP के लोगों से और समाज़वादी पार्टी के लोगों से भी यह पुर्जोर अपील है कि आप लोग मिलकर तो BSP के उमीदवारों को BSP का जो चुनाबचिन हाती है हाती चुनाबचिन के सामने वाले बटन को दबाकर और समाज़वादी पार्टी के उमीदवारों को साइक्ल चुनाबचिन के सामने वाले बटन को दबाकर इन दोनों पार्टीों के उमीदवारो को आप लोगों को जरूर काम्याब बनाना है इनको कारले में जिता कर जरूर भीजना है इस खास अपील के साथ ही हमने अपनी बात यहीं समात करते हुए आप लोगों से रजा लेती हो जै भी जै भारत को